सिर्फ एक साल पहले मुझे ऐसा लगता था कि मेहनत करके ही ऑल इंडिया रैंक वन सात सौ बीस में सात सौ बीस लाया जा सकता है, लेकिन आज ऐसी चीज़ें देखने को मिली हैं जिससे Grace Marks से, यस Grace Marks से लोगों को 720 आ रहे हैं। एक स्टूडेंट है जानवी जो राजस्थान की है, उसके एक्चुअल जो मार्क्स हैं ओ एम आर शीट जब उसकी लीक हुई तब पता चला कि उसके एक्चुअल मार्क्स 636 थे बस, एंड Grace Marks देके उसको 720 लाए गए। किसी को Grace Marks देके ऑल इंडिया रैंक वन देना, दिस इज समथिंग एक्स्ट्राऑर्डिनरी। मतलब किसी का पेपर छूटा हुआ बात अलग है। इसमें एक और चीज़ सामने आई कि उसने 180 में से 179 क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए थे उसने, 179, यस। तो तुम खुद सोचो, कोई 180 क्वेश्चंस के वो गो थ्रू गई, उसके पास टाइम की कमी कहाँ थी? एनटीए ने कहा ना कि हमने उनको Grace Marks दिए हैं जिनको टाइम की कमी हुई थी, तो इसमें टाइम की कमी तो हुई नहीं, उसने तो पूरे कोई पूरे क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए। इसमें एक और चीज़ सामने आई, जब उसकी ओ एम आर शीट चेक की गई तो उसमें एक साइन था जो दो बज के छः मिनट का था। इसका मतलब उसको दो बज के छः मिनट में पेपर ओ एम आर से मिल गया था, उसने पूरा पेपर अटैम्प्ट किया, लेकिन फिर भी उसको Grace Marks दिए गए। सो टाइम कितनी जल्दी बदल गया। एंड सच बताऊँ कि ये वीडियो मैं शॉर्ट इसलिए बना रहा हूँ बिकॉज मैं अब क्या ही बोलूँ, मतलब मैं क्या ही बोलूँ, मैं क्या, मुझे समझ नहीं आ रहा कि एक साइड हम एक स्कैम समझने की कोशिश करते हैं, दूसरे साइड कुछ नया, अ, खेल स्टार्ट हो जाता है। ऊपर से नीचे तक चीज़ें इतनी बदल गई हैं ना कि मैं, मैं, मैं अब ज़्यादा डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा हूँ कि क्या सच है, क्या गलत है, कितना गलत है, कितनी हद तक गलत है, किस लेवल तक चीज़ें गलत हैं और कितने, कितने लेवल तक गंदी हैं। पहले लोग स्कैम करते थे, डेफिनेटली पहले भी पेपर लीक होते थे, एक दो तीन चार साल पहले भी होते थे, लेकिन वो सिर्फ सिलेक्शन के लिए करते थे। लेकिन अब लोग all India rank one, top rank, top fifty, top hundred ऐसे में आने के लिए लोग स्कैम कर रहे हैं। मतलब समय काफ़ी जल्दी बदल गया है एंड हम, हमें पता भी नहीं चला कि ऐसी चीज़ें एग्जिस्ट करने लगी हैं। बट यहाँ पे इस पॉइंट ऑफ टाइम पे मुझे सबसे ज़्यादा बुरा लगता है जो अभी NEET 2025, neet2026 के स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए मुझे सच में बहुत बेकार फील होता है, क्योंकि अगर मैं तुम्हारी जगह होता और मेरे सामने इतनी सारी चीज़ें चल रही होती तो डेफिनेटली मैं सोचता, मैं, मैं जितना ही हार्ड वर्किंग रहा हूँ, लेकिन मैं सोचता क्या मैं निकल पाऊँगा इतनी गंदी जगह से जहाँ लोग इतने स्कैमर्स भरे पड़े हैं, क्या मैं वो अचीव कर पाऊँगा जो मैं डिज़र्व करता हूँ, जो मैं बिलीव करता हूँ कि मुझे मिल जाना चाहिए बिकॉज मैं उतना हार्ड वर्किंग हूँ। सो डेफिनेटली एक बहुत बड़ा चैलेंज फ्यूचर नीट एस्पिरेंट्स के सामने है एंड ये चैलेंज रहेगा। And definitely we really need to find out a way कि हम किस तरीके से NEET 2025, NEET 2026 कंडक्ट करेंगे। एंड इसका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस अब गवर्नमेंट के पास आता है कि वो अब क्या स्टेप्स लेते हैं इन सारी चीज़ों को, क्योंकि बिकॉज एक सिंगल चीज़ नहीं है जिस पे हम फोकस करें, नो, एक सिंगल प्रॉब्लम नहीं है जिस पे हमें फोकस करना है, मल्टीपल प्रॉब्लम हमें एक दो दिनों में देखने को मिली हैं। सो, बहुत सारी चीज़ें हील करने को बची हुई हैं। अब इतनी सारी चीज़ें एक साथ हील हो पाएंगी नहीं हो पाएंगी, एग्ज़ाम किस तरीके से कंडक्ट कराया जाएगा वो टाइम के साथ ही होगा। बट एक बड़ा मैसेज जो मैं अभी फ्यूचर नीट एस्पिरेंट को देना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि जो फ्यूचर की नीट एस्पिरेंट है NEET 2025 neet2026, वो प्लीज़ अपना टाइम वेस्ट ना करें एंड वो मूव ऑन करें एंड अपनी प्रिपरेशन जैसी चल रही थी उसे वैसा कैरिड ऑन करें। एंड अब बहुत ज़्यादा न्यूज़ वगैरह पे ना देखें, क्योंकि मैं भी अब बहुत ज़्यादा थक गया हूँ सच बताऊँ तो। स्टिल बट स्टिल जब भी कुछ नया होगा I will definitely let you know, because हम अपनी बात रखने से पीछे नहीं हट सकते, ये भी बात है। बट स्टिल आपको पढ़ते रहना है एंड आपको अपनी प्रिपरेशन जारी रखनी है। ऐसा नहीं कि आप एक दो महीने बस यही सोचते रहें कि NEET2024 में कि ये हुआ वो हुआ, बस यहाँ वहाँ यही सब करते हुए टाइम निकाल दें। नहीं, ये ऐसा नहीं होने देना है अपने साथ। एंड एक पॉजिटिविटी के साथ, एक होप के साथ कि चीज़ें सही हो जाएंगी, एक समय आएगा कि चीज़ें अपने आप सही हो जाएंगी। एंड होता है, एक, एक रात के बाद सुबह आती है। सो मैं वही कहना चाहता हूँ तुमसे। या अब मैं इसलिए वीडियो थोड़ी सी छोटी है एंड मैं बहुत ज़्यादा ज़्यादा चीज़ों पे, इस फ्रॉड स्कैम्स पे बहुत ज़्यादा बात नहीं करना चाहता सच बताऊँ तो, क्योंकि मैं और ज़्यादा नेगेटिव उसमें नहीं जाना चाहता। एंड मैं रियली चाहता हूँ कि जो फ्यूचर की नीट एस्पिरेंट्स हैं वो अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू करें without focusing on all these things now. जो बाकी के लोग हैं, बाकी के जो इस बार वाले हैं, जो लोग टीचर्स, यूट्यूबर्स, क्रिएटर्स, इन्फ्लुएंसर, वो डेफिनेटली रीच आउट कर रहे हैं लोगों को एंड अथॉरिटीज़ को। तो देखते हैं विद द टाइम ही हमें रिजल्ट का पता चलेगा कि क्या डिसीजंस लिए जाएंगे। Okay, yeah that's it for today's guys. हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो पे।